अगर आपको ये विडियो अच्छा लगा, तो थैंक्स पर जरूर क्लिक करें और अपना प्यार भेजिए और आपका अपना शैलेश लोधा स्वागत करता हूं सारा देश, सारी दुनिया इस वक जो मैं देख रही है, मैं जानता हूं, आप हम बड़ी महबद करते हैं, और जिंदगी में महबद करनी भी चाहिए महबद एक ऐसी शैह है, जिसे नहीं की, उसने कुछ नहीं किया और किसी से नहीं हुई तो जिन्दगी में किया ही किया और कुछ लोग ऐसे होते हैं कि बहुत कोशिश करते हैं लेकि महबद नहीं होती क्योंकि वक्त बदल गया, आज के बच्चे तो बड़ा स्मार्ट हो गया आठवी और साथवी क्लास के बच्चों के आप सोशल मीटा पर स्टेटस देखो हमने इतनी मुहबबत कर ली के जमाने से नफरत कर ली मैंने का उमर देख ते री हमारी हुमर में क्या होता था मैं आपको बता हूँ आज कल के स्कूल में जब बच्चों के फंक्शन होते ना बड़ा कल फंक्शन है वियर बड़ी एक्साइटेड मजा आएगा और हमारे जमाने में कल भई प्रोग्राम में बस्ता लेकर अने करी सर ये बदा दीजिए हाँ हाँ है टो ठोट प्रोग्राइग मेरे टाइप के आज की जमाने के बच्चों को रा यंदेख डिगा इस बांतर कोई दूरा था वे इकले का नो ढंँ डिस्थ हमींग मंगी अई Development Andaure को को scrim आठवी आठवी के बच्चे मोहबत कर रहे हैं और मनुझ जी आप देखिए आप कटनी से आये हैं और आपके जिवन में पटनी बहुत मुश्किल है ये हैं मदोर मनुझ जो हाथ समंग के कवाल के कवी हैं और कटनी मध्यप्रदेश ने हमारे बीच में आते हैं बड़े पुराने कवी हैं मेरे बहुत सालों से मेरे मित्र हैं मेरे जानकार है और बहुत वर्षों से मैं इनका प्यार और ये मेरा प्यार पाते रहे हैं हिंदी कविताओं का अनुराग इनका अजफुत है और उनके पास ही मध्धिप्रदेश के अकुदिया मंडी शाजाफुर के पास एक जगह है वहां से गोविन राठी आते हैं और ये भी मध्धिप्रदेश से हैं आस तो मध्धिप्रदेश पेशल है हमारे पीछ में ये भोपाल से हैं इनका नाम है दीपक शुकला दना दन ये दना दन जोड़दार है यार अच्छा हुआ कि आप महिला नहीं है वरना आप तखलुस टना टन भी रख सेकते हैं तो ये है दीपक शुकला दना दन भोपाल से ये है गोविंग राठी अकोदिया मंडी मध्ध प्रदेश से ये भी मध्ध प्रदेश से और ये भी कटनी मध्ध प्रदेश से जो हमारा देश का एक बहुत ही खूबसूरत प्रदेश है और वहां बहुत प्यार मिलता है तो आईए इस प्यार को सारी दुनिया में बाठते है तो दनादन चले आओ फना फन जोर दार थाले पेनगे देपक केरें देपक शुक्ला बहुत बहुत धन्यवाद सर सर आजकल के ब्यूटी पालर रुपी परियों के इस युग में एक प्रेमी अपनी प्रेम का से क्या चाहता है घर बार क्या संसार को भी छोड़ दूँगा मैं रसमों को रिवाजों को सभी तोड़ दूँगा मैं चहरा तुम्हारा देख के आता सुगू मुझे मेकप के बिना आई तो सिर्फ फोड़ दूँगा मैं घर बार क्या संसार को भी छोड़ दूँगा मैं रसमों को रिवाजों को सभी तोड़ दूँगा मैं चहरा तुम्हारा देख के आता सुगू मुझे मेकप के बिना आई तो सिर्फ तोड़ दूँगा मैं बार बढ़ गया दीपक लेकिन सर शादी के बाद मायने बदल जाते है शादी के बाद पतनी फिर क्या बोलती है बोरी बली में रुक गई इंगलेंड समझ कर गेंडे की पीठ थप थपाई बेंड समझ कर किसमत मेरी वो शखस भीगा था निकल गया मैं जिसके साथ आई थी हज़ बेंड समझ कर मेरी पतनी एक बार गुस्से में पड़ी तेटेच कुछ चबा रही थी मैंने उससे पूछ लिया गुस्सा क्यों हो चबा क्या रही हो तो कवी की पतनी उसने चार पंक्तियों में जवाब दिया धोखे में दूद के मठे की खीर खा गई तकदीर खा गई तसबीर कल मुझे मेरी शादी की दिख गई घुस्से में फाब के वही तसबीर खा गई यहाँ वाँ और जब एक कवी की शादी को कुछ वर्स हो जाते हैं तो उसकी इस्तिती कवी की घर में क्या होती है मा ने कहा बेटा मेरा जोरू का गुलाम बना बीबी बोली लगता है मुझे मा का लाल तू पापा बोले मैं भी इसी दौर से गोजर चुका मेरी मा तो रही नहीं तेरी मा समाल तू अरे जब थे हमको आरे तब भी आदमी थे फाल तू आजकल भी हो गए है शादी शोदा बाल तू जब से कभी हुए हां मैं धेख सबी कहने लगे खाल तू जलाल तू और आई मला लापताल तू देखो ये तुम्हेरे लिए दना दन तालिया में ज़ रही है अब तुम दना दन स्टार बन रहे हो भईया क्या बात है और मुझे बड़े खुशी है रहती है कि वा भई वा के मंच पे हम पहली बार दीपक शुकला दना दन को ले के आये और उसने बहुत तेजी से तरक्की की है और मुझे उम्मीद है कि अपना नाम और करेंगे और आये बुलाते हैं उस पीडी के उस रचनाकार को जिनके हास्चर जंग में एक अनूठी अधफुत कला है और जिस धंग से वो कहते हैं जिस धंग से लिखते हैं बहुत कम लोगी कर पाते हैं मनोर मनोज हमारी उस पीडी के कभी है जो रहने कविता को जिन्दा रखा है मैं बुलाता हूँ मनोर मनोज को जोरदार तालेक्सा घटना तो छोटी थी लेकिन आप दा बड़ी थी ए समझे कि सनी की साड़े साती हमारे सिर पर चड़ी थी तब ही सुबह सुबह बीच बजार में गच्चा दे गया और एक जपटमार मेरा मोबाइल चीनकल ले गया पार्क में वही मोबाइल चोर मुझे दिखा मैं हरसाया कि अब इसको सबक सिकाता हूँ पकड़ के रहूंगा इसके पास जाता हूँ तब ही चोर ने मुझे देखा मुझे देखके मुस्कुराया और एक अंगली का इसारा करते हुए मुझे अपने पास बुलाया चोर बुला रहा इसारा चोर ने मुझे उंगली का इसारा करते हुए चोर ने मुझे बुलाया मैं आश्चर आहत एक तो चोरी उपर से सीना जोरी चोर ना मुझे देखका डरा ना घबराया मैं चोर के पास गया चोर ने मेरे कंधे पे हाथ रखा और एक लंबा ठहा का लगाया बोले अबे बुढ़े चोर बोलता है चोर बोलता है अबे बुढ़े तेरा दिल बहुत फलांगता है रात के तीन तीन बजे तक जागता है तेरा दिल बहुत फलांगता है रात के तीन तीन बजे तक जागता है तूने जितनी महिलाओं को चैट और मैसेज किये हैं मैंने सब पढ़ लिये हैं मैंने सब पढ़ लिये हैं अच्छा बता ए रजनी आंटी कौन ए रजनी आंटी कौन रजनी का नाम सुनते ही हम हाथ जोड कर खड़े रहे मौन चोर बोला बड़े घटिया चुटकुले रंगीन फोटो कैसे कैसे एप बड़ी रद्धी फिल्मों से भरा पड़ा है तेरा एप अब मैं तुझे मज़ा चखाऊंगा और तेरा मोबाइल तेरी पत्री और बच्चों को दिखाऊंगा मैं चोर को नापने गया था चोर मुझे नाप रहा था वह निरभी खड़ा था और मैं थर थर कापरा था तभी चोर ने पैत्रा बदला और कहा अब मैं तुझे और खलूंगा अधे मेरा बैग ओठा मैं अभी तेरे घर चलूंगा अभी अभी तेरे घर चलूँगा पित्रो मेरा ही मोबाइल मुझे खल रहा था मैं भारी कदमों से चोर का बैग उठाए अपने घर की ओर चल रहा था अपने घर की ओर चल रहा था तभी दिमाग में एक आइडिया आया रास्ते में पड़ेगा पुलिस था न खाना आते ही मैंने चोर से कहा सर जी थाने में चलेंगे ज़रा काम से तोर मुस्क्रा कर बोला आराम से आहांते मैं थानेदार साहब कुरसी पर बैठे धूप सेंक रहे थे और अपनी बहादूरी के किस्स सिपाहियों पर फैंक रहे थे लेकिन मैं किसमत का अभागा चोर को देखते ही ठानेदार कुरसी छोड़ कर भागा मैं किसमत का अभागा चोर को देखते ही ठानेदार कुरसी छोड़ कर भागा ठानेदार आगे आगे चोर पीछे पीछे हम भैभीत खड़े हुए ते आँखे मीचे तभी चोर वापस आया और बोला कि तुझको बचाएगा तुझको इससे बड़ी आस है अभी सुन इसका मोबाइल भी मेरे पास है इसका मोबाइल भी मेरे पास है तभी एक सिपाही कुरसी ले आया चोर को इज़त के साथ बैठाया सर जी आप ठंडा लेंगे या गरम सर जी आप ठंडा लेंगे या गरम चोर की इज़त देखकर मैं ठगा का ठगा था और पूरा थाना चोर की सेवा में लगा था मुझे देखकर दैनी और असहाए जब मैं ख़डा था निरुपाए तो मुझे देखकर चोर बोला बेटा अब तूँ घर जा आज मैं तेरे घर नहीं जाओ गा, फिर किसी दिन आओंगा, और दो दिन के बाद, दो दिन के बाद, जब मैं घर साम को आया, चोर को सोफें पहे पसरा हुआ पाया, चोर मुझे देखते ही, लपक कर मुझे से हाथ मिलाया, और बोला भाई मनोज, बहुत दिन मिले हैं और यह कहकर मुझे गले से लगाया मेरी पतनी से बोला भावी जी हम दोनों ने कालेज में अच्छा समय बिताया है एक दूसरे के हर कोई काम आया है एक बार मनोच के पास कालेज की फीस देने के लिए पैसे नहीं थे तब मैंने इसको पांच हजार रुपे दिये थे पांच हजार रुपे दिये थे चोर की उदारता देख मेरे बेटा और बेटी मुस्कुराए मैं खड़ा हुआ अलमारी खोली पांच हजार निकाले और चोर को थमाए और मित्रो ये कारकम वाह भाई वाह भाई वाह मैं इसमें आया ता पिछले माह आज फिराया हूँ अग कारण खास है क्योंकि सेलेस लोड़ाजी का मोबाईल मेरे साँ है क्या बात है बदो हुआ हाह बहुत बढल या कुछ खाएंगे कुछ पिएंगे बहुत बढ़ी जा भाई वाई मनोज आपके कमाल कर दिया क्या बात है वाई हाला कि एक कविता सुनके मेरा अंतरमन मौन है बस इतना बताजी जी ये रजनी आंटी कहुन है भाई मेरे हसी अभी तक नहीं रुक रही है मनोज जी कमाल कर दिया आपने भाई कमाल ही कर दिया बस आज तो आप ही हमारे मुख्य थिती हैं क्योंकि आपने जो कहा है वो अध्भूत है बुलाता हूँ कैसे युवा रशनाकार को इसने पिछले कुछ समय में अपनी तेजी से पहचान मनाई है व्यंग का एक धुत और अनुपम हस्ताक्षर व्यंग पर अपनी पकड़ रखता है अकोदिया मंडी बहुत चोटा सा कस्वा है शाजापूर में लेकिन वहाँ से आते हैं गोविंद राठी और कमाल की व्यंग की चलाते हैं लाठी जोड़दार तालियों के साथ शेलजबिया सबसे पहले में बावा की पूरी टीम को आप सहीत बढ़ा ही देता हूं शुब कामना ही देता हूं हिंदी की समरद्दी के लिए आप संगठीत होकर जो काम कर रहे हैं मैं परणाम करता हूं अप सभी को भाई साब आपने कह दिया बस क्या है बस आप ही के इस वाकिस के लिए जी रहे थे हम लोग आपने जिस इत्रा बड़ा आदमी देख आप इतनी अज़क्षिय मुद्रा में आशिरवाद दे रहा है भाई आप लोग जो संगठीत होकर काम कर रहे हैं बबावर धन्यवाद ह वर्ना शेलेज प्या संगठन की आप बच्चों ने खराब कर रखी है अच्छा वो बच्चे ने आप आप आदेखिये क्या कर दी मास्टर की मास्टर जी ने बच्चे के मूँ से सिग्रेट खींच कर तोड़ते हुए कहा संगठन में शक्ती होती है इसका कोई बड़ा बच्चा बोला मास्टर जी एक अकेली बीड़ी को तो कोई भी तोड़ सकता है लो आप ये बंडल तोड़के बच्चों ने एक कविता देखिये कि एक नव्यूर खुद को इश्क का बीमार कर बेठा दाहतों के एक सरकारी डॉक्टर की लड़की से प्यार कर बेठा रोज पतीस वे दिन उसने जुबान से मसुड़ों को टटोला और पोबले मूँ से जाकर अपनी प्रेमीका से बोला तुमने क्या गजब की आफ़त कराई है तुम्हारा बाप है या कसाई है चादी की बात बीच में ही काड़ देता है कुछ बोलने के लिए मूँ खुलो तो एक बात निकाल देता है वाँ अच्छे बत्तिस दिन में निकाल दी मेरी बत्तिसी मगर कंबख्त ने बात नहीं की इतीसी मुझे अपने सरकारी बाप से बचाओ घर में कोई अशरकारी सदस्यों तो बताओ लड़की ने पर्फ खोल कर निका ली एक पेंड की लड़की गोली फिर लड़के के बालों को अपने हाथों से इसे लाकर बोली, तुम्हारे किस्से में तो गजब का लॉफ्टर है, घर में एक अन्य सदस्या मेरी मा है, जो पेशे से दिल की डॉक्टर है, और मेरे मजनू, वो तो मैं ही हूँ, जिसने लेला बनकर, तुम्हारी इस महबत को सह बेजा है, और शुक्र मनाओं के तुम्हें अपनी उस रदय रोग विशेशक की मा के पास नहीं बेजा है, वरना ये घटना आसमान से भी आगे बढ़ लेती, मेरे बापने तो सिर्फ तुम्हारे दांत निकाले हैं, वो तुम्हारा दिल निकालके पढ़ लेती, दोस्तों वो तो लड़की भले परीवार की है, संसकारी थे, शिष्ट है, जो ये बात पचा गई, क्यो एक भाई भी है, जो तो की दिनी का स्वील Сब्स लेख wysy माधर है, ये चित्र बड़ा वचित्र है मित्र, एक चित्र और धेखेंगे, और भी देखते हैं, कॉन क्या कहेगा ये यह चित्र बड़ा विचित्र है मित्र अरे मन्होर मनोजी कई आपी तो नहीं खड़े उल्टे है यह यह दिदर आई यह ना अ अ वा क्या लाज एभा माच यह चित्र देख़्े किसी को शूच्छ ता सर इसे देखके चार पंग्दियां मुझे याद आती है के दरिया दिल्वी हुए आजकल कंजूसों के बाप यहां पहलवान महंगाई के डर से हुए चवन्नी चाप यहां बाल उड़े थे जिनके सर से देख देख राशन का परचा बो गंजे अब खुश हो रहे हैं ना कंगी ना कटिंका खरचा सर मुझे फिर चार पंगतिया याद आ गहीं हमारे सपन की खातिर कभी भी वो नहीं सोई हमारे सपन की खातिर कभी भी वो नहीं सोई लड़ी है हर मुसीबत से कभी हिम्मत नहीं खोई यहां जितने भी पती बैठे हैं सबसे पूछ लो यारो कि पतनी मारती जब है बचा पाता नहीं कोई वाँ वाँ अच्छे तो भाई आज की मैफिल मुझे और कुछ भी कहने की जुरूत नहीं है यह था कि यह हसी यह जिन्दगी को अर्थ देते हैं और सबसे बड़ी चीज़ यह है जो मैं देश के लोगों से कहना चाहता हूँ देखिए और देखके इस चीज़ को महसूस कीजिए कि हास से बिना फूरता के बिना अशलीलता के बिना कोई हल की बात किये बिना किसी पे कोई ऐसी टिपणी कीए जिससे उसका दिल दुखे उसके बिना भी क्या कुछ किया जा सकता है जिसके उधारन ये कवी है मुझे गर्व है मेरे देश की कविता की संस्क्रिती पर मुझे गर्व है जहां हिंदी कवितार और्दु शायरी को इस महबबत से सुना जाता है पूरी दुनिया में इतने सारे देश हैं लेकिन जब पचास-पचास हजार लोग एक साथ बैठकर कविताय सुनते हो लाखों लोग एक साथ बैठकर कविताय सुनते हो ये इस देश की सिवाय और कहीं नहीं होता और हमें गर्व है, शेमारू टिवी को गर्व है कि आज हम इस देश की संस्तृति को इस तरह से आपकी समक्ष पस्तुत कर रहे हैं जो हमारे घर आंगन में पलती है ये कविता की ताकत है ये शायरी की ताकत है ये शब्दों की ताकत है और ये ताकत यूही जिन्दा रहेगी हम रोज यूही मिलते रहेंगे और कहते रहेंगे वाँ भाई वाँ